हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे हमारी फर्स्ट poem, क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश की बुक की फर्स्ट poem, जिसका नाम है teach me to listen Lord. Teach me to listen Lord. और ये जो कविता है ये anonymous के द्वारा लिखी गई है। anonymous कहने का मतलब है अज्ञात। जब किसी का कवि कोई कंफर्मेशन नहीं होता कि इन पंक्तियों को, इन रचनाओं को किसने तैयार किया है, तो उसे anonymous कह दिया जाता है। तो ये जो कविता है इसका अभी तक कोई कवि कंफर्म नहीं है, तो इसीलिए इस कवि को anonymous कहा गया। इस कविता के कवि जो है anonymous हैं। इसके इंट्रो बॉक्स में हम देखते हैं what is more important to speak effectively और टू लिसन अटेंटिवली। यहाँ पे दो कठिन शब्द आए हुए हैं और हमसे पूछा जा रहा है कि क्या महत्वपूर्ण है हमारे लिए, कि हमें बहुत इफेक्टिवली यानी प्रभावपूर्ण तरीके से बोलना चाहिए या हमें बहुत अच्छे से ध्यान से अटेंटिवली ध्यानपूर्वक किसी चीज़ को सुनना चाहिए। Which is more important and whom should we listen to, हमें किसे सुनना चाहिए, हाउ कैसे सुनना चाहिए। तो इस इंट्रो बॉक्स को हमने पढ़ा कि इसमें कवि क्या दर्शाने जा रहा है। अब इसके जो उत्तर हैं, जब हम कविता का अध्ययन करेंगे तब हमें समझ में आएगा कि इसमें एक्चुअली कवि क्या कहना चाहता है। तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं। यहाँ पे मैं फर्स्ट टाइम इसके पूरा एक पैराग्राफ पढ़ रही हूँ, आपको भी इसको पढ़ना है, रिपीट करना है, ताकि आपको इसके कठिन शब्दों को अच्छे से पढ़ते बनने लगे। Teach me to listen Lord to those nearest me, my family, my friends, my co-workers. Help me to be aware that no matter what words I hear, the message is accept the person I am, listen to me. प्रभु मुझे, ईश्वर मुझे सुनना सिखाइए। किन्हें सुनना है? टू दोज नियरेस्ट मी, जो मुझसे नियरेस्ट है, मतलब जो करीब है, निकट है, पास है, प्रभु मुझे उन्हें सुनना सिखाइए। मेरे पास कौन कौन से हैं? मेरे परिवारजन, मेरे परिवार के सदस्य, मेरे मित्रगण, मेरे साथ में काम करने वाले कार्यकर्ता, इसी को बोला गया my family, my friends, my co-workers. Help me to be aware that, मेरी मदद करिए कि मैं जागरूक रहूं। क्या चीज़ के लिए जागरूक रहूं? प्रभु मेरी सहायता करिए, मेरी सहायता करिए कि मैं जागरूक रहूं, ऐसी मेरी सहायता करिए। No matter what words I hear, the message is accept the person I am, listen to me. No matter what words I hear, जो कुछ भी मैं सुन रहा हूँ, जैसा भी मैं सुन रहा हूँ, उसका मुख्य संदेश ये है कि मुझे आप स्वीकार करें, मुझे आप एक्सेप्ट करें, स्वीकार करें। संदेश ये है कि आप मुझे स्वीकार करें और मुझे सुनना सिखाइए। Listen to me, accept the person I am, मैं जैसा भी हूँ मुझे स्वीकार करें, एंड लिसन टू मी, मुझे आप सुनें।
नेक्स्ट पैराग्राफ में इसको हम पढ़ते हैं। Teach me to listen Lord to those far from me, the whisper of the hopeless, the plea of the forgotten, the cry of the anguished. Second paragraph में कवि कह रहा है कि प्रभु मुझे सुनना सिखाइए उन्हें जो मुझसे फार मतलब कि दूर हैं। पहले में कवि ने कहा जो मुझसे करीब हैं, मैं मुझे उनको सुनना सिखाइए। अब दूसरे में कवि कह रहा है कि जो मुझसे दूर हैं आप मुझे उन्हें सुनना सिखाइए। मैं उनकी विस्पर को यानी फुसफुसाहट को, धीरे से जो शब्द हम कहते हैं that is whisper, मैं उनकी विस्पर को सुन सकूँ। किसकी विस्पर को? होपलेस को। जिसके पास होप नहीं है, जिसके पास होप की लेस है, वही होपलेस है। जिसके पास आशा का अभाव है वही है निराश। तो मैं निराश जनों की जो होपलेस है उनकी विस्पर फुसफुसाहट को सुन सकूँ। The plea of the forgotten, forgotten means जो भूले हुए लोग हैं, भूले बिसरे हुए जो लोग हैं, उनकी प्ली मीन्स याचनाओं को, दलीलों को सुन सकूं। The cry of the anguished, anguished का मतलब यहाँ पे होता है अनहैप्पीनेस। अनहैप्पीनेस मतलब दुखी। तो जो दुखी व्यक्ति हैं उनकी रोने की आवाज़ को, उनकी कराह की आवाज़ को, उनकी क्राई को मैं सुन सकूं। तो प्रभु मुझे करीबी जन को सुनना सिखाइए, जो मेरे फैमिली, फ्रेंड्स, कोवर्कर्स। प्रभु मुझे सुनना सिखाइए जो मुझसे दूर हैं, उनकी विस्पर को सुन सकूं, होपलेस की विस्परों को सुन, सुन सकूं, फॉरगेटन की प्ली को सुन सकूं, एंग्विस्ड की क्राई को सुन सकूं। हे प्रभु मुझे सुनना सिखाइए। नेक्स्ट पैराग्राफ में कवि ने क्या कहा है यहाँ देखते हैं। कवि कह रहा है कि हे प्रभु मुझे सुनना सिखाइए, अपने, मैं अपने आप को स्वयं को सुन सकूं। कि हे प्रभु सुनना सिखाइए कि मैं अपने आप स्वयं को सुन सकूं। Help me to be less afraid, मेरी मदद करिए कि मैं कम, आ, मैं ज़्यादा डरूं नहीं, मैं ज़्यादा भयभीत ना रहूं, कम भयभीत रहूं। मेरी मदद करिए प्रभु कि मैं कम भयभीत रहूं और मैं विश्वास करूं। To trust the voice inside, मैं विश्वास करूं जो मेरी भीतरी आवाज़ है। In the deepest part of me, जो मेरे अंदर से ही, मेरे शरीर के अंदर से ही, गहराइयों से ही जो निकलने वाली मेरी भीतरी आवाज़ है, मैं उस पर विश्वास कर सकूं। Teach me to listen Lord to myself, यानी मैं स्वयं को सुनूं। मेरी मदद करिए, मैं क्या, मेरी मदद करिए कि मैं कम निर्भय रहूं और मैं विश्वास करूं उस आवाज़ पर अपनी जो भीतर ही मेरे अंदर से ही कहीं से आ रही है। चौथे पैराग्राफ में कवि कह रहा है, teach me to listen Lord for your voice, हे प्रभु मुझे सुनना सिखाइए कि मैं आपकी आवाज़ को सुनूं। पहले में कवि ने कहा कि करीबी जनों को सुनूं, दूसरे पैराग्राफ में ने, में कवि ने कहा कि जो दूर हैं उनको सुनूं, तीसरे में कहा कि मैं स्वयं को भी सुनूं, और चौथे में कह रहा है कि मैं प्रभु आपको सुनूं। ऐसा मुझे सुनना सिखाइए। हर कंडीशन में मुझे सुनना सिखाइए, चाहे मैं बिजी रहूं, बिजीनेस में रहूं या बॉर्डम में रहूं, यानी कि अति व्यस्त रहूं, व्यस्तता में रहूं या बॉर्डम यानी फुर्सत रहूं।
तब भी आप मुझे आलस में रहूँ, फुर्सत में रहूँ बिल्कुल, तब भी आप मुझे सुनना सिखाइए। सर्टेनिटी मतलब निश्चित रहूँ, और इन अ डाउट यानी कि निश्चितता में रहूँ तब भी मुझे सुनना सिखाइए। डाउट यानी शंका में रहूँ तब भी मुझे सुनना सिखाइए। In noise and in silence यानी कि यदि मैं शोर में रहूँ, नॉइज़ में रहूँ तब भी मुझे सुनना सिखाइए, साइलेंस में रहूँ तब भी मुझे सुनना सिखाइए। हे प्रभु मुझे सुनना सिखाइए। In business, in boredom, in certainty, in doubt, in noise, in silence, her condition में मुझे सुनना सिखाइए। तो चौथे पैराग्राफ में कवि कह रहा है प्रभु मुझे सुनना सिखाइए कि मैं आपकी आवाज़ को सुनूं और इन सारी कंडीशन में सुनूं, बिजनेस में भी, बॉर्डम में भी, इन सर्टेनिटी में भी, डाउट में भी, इन नॉइज़ में भी, इन साइलेंस में भी। प्रभु मुझे सुनना सिखाइए। These all the words are opposite of each other. यहाँ पे आप देखेंगे बिजनेस का opposite that is boredom, certainty का opposite that is doubt, and noise का अपोजिट जो है, नॉइज का अपोजिट that is silence. तो ये अपोजिट्स हैं और ये सारे छह वर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपके फोर्थ पैराग्राफ को कवर करते हैं। चलिए बच्चों, ये जो कविता है ये anonymous मैंने जैसे बताया है अज्ञात के द्वारा लिखी गई है क्योंकि इनके कवि का भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। अब हम डिस्कस करते हैं इसके सारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स को जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिख रखे हैं, तो मैं ज़रा इनको एक बार रिपीटेड कर देती हूँ और इन सारे वर्ड्स को आप भी अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं ताकि जब भी आप कविता पढ़ें तो आपके पास इनकी वोकेबलरी रहेगी जिससे आप पढ़ के आप इनकी मीनिंग को समझ सकते हैं। Teach me to listen Lord words and with its meanings. Effectively, जैसे कि मैंने बताया था, बहुत ही प्रभावी रूप से। अटेंटिवली, अटेंटिवली का यहाँ पे अर्थ इस कविता में निकला है ध्यान से। Then listen, सुनना। नियरेस्ट, निकटतम या हमारे करीबी जो हमसे पास में है उसी को बोला गया है नियरेस्ट। कोवर्कर्स, साथ के कार्यकर्ता, जो हमारे साथ काम करने वाले होते हैं वो होते हैं हमारे कोवर्कर्स। अवेयर, अवेयर का अर्थ यहाँ पे है जागरूक, कि मैं बिल्कुल जागरूक रहूं, हर चीज़ के लिए मुझे नॉलेज हो। हियर, हियर का मतलब यहाँ पे होता है सुनना, किसी चीज़ को सुनना, that is hear. Message, message means संदेश। एक्सेप्ट मीन्स स्वीकार करना, किसी चीज़ को स्वीकार कर लेना, that is accept in English. Far, it means दूर, फार मीन्स दूर। विस्पर, विस्पर मीन्स फुसफुसाहट या धीरे धीरे शब्दों में कुछ कहना, that is whispering, इसी को बोला गया है विस्पर। होपलेस मीन्स निराश। प्ली मीन्स याचना या दलील। Hopeless, I am repeating this word, that is निराश। फॉरगॉटन, फॉरगॉटन भूले हुए जो होते हैं, जिनको हम फॉरगेट कर देते हैं, that is forgotten, भूले हुए। क्राई, आवाज रोने की, रोने की आवाज को क्राई बोला गया है। एंग्विस्ड मीन्स दुखी। My self, स्वयं, प्रभु को बोला है कवि ने कि स्वयं मैं खुद को भी सुनूं। लेस मीन्स कम।
अफ्रेड मीन्स भयभीत। इनसाइड अंदर या अंदर की जो भी आवाज़ है उसे भी सुनने के लिए कहा है, दैट इज़ इनसाइड। डीपेस्ट यानी गहराई में जो है, मेरे भीतरी गहराई से कहीं से आ रही है। बिजीनेस व्यस्तता, बिजीनेस व्यस्तता। बॉर्डम फुर्सत या बिल्कुल जो फ्रीनेस होती है, जब उबासी आने लगती है, ऐसी जो सिचुएशन होती है दैट इज़ बॉर्डम, जब हमारे पास कोई काम नहीं आता। सर्टेनिटी यानी कि निश्चितता, एकदम कंफर्म, सर्टेनिटी निश्चितता। डाउट मीन्स संदेह, जब हमें कुछ शंका हो वो संदेह की स्थिति होती है, डाउट। सत्ताईस नंबर पे देखेंगे नॉइज, नॉइज मीन्स शोर, जहाँ बहुत शोर होता है that is noise in English. Silence, noise का अपोजिट साइलेंस मीन्स शांत, मीन्स शांत। लिसन, लिसन का मतलब हमें आपको बता रखा है सुनना, इसमें कवि ने कहा है कि प्रभु सुनना सिखाइए। और ये anonymous का मतलब होता है अज्ञात, क्योंकि हमारे जो कवि हैं इसके anonymous हैं। यदि आपसे पूछा जाता है कि इन पंक्तियों का स्पीकर कौन है तो आपको बताना पड़ेगा दैट इज़ anonymous. तो ये सारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, इनको लर्न करना बहुत ज़रूरी है ताकि जब भी आप कविता पढ़ें तो आपको डिफ़िकल्ट वर्ड्स मालूम हो। और ये जो इस कविता है इसके एक्सट्रैक्ट्स जो है एग्ज़ाम्स में आते हैं एक्सट्रैक्ट्स के रूप में, जिसमें आपसे फर्स्ट क्वेश्चन तो यही बनता है कि इसके पोएट कौन है और इसके poem का नाम क्या है, what is the name of the poem and who is the poet of these lines. तो इस तरह से क्वेश्चंस एक्सट्रैक्ट में बनते हैं, इसलिए हर कविता के पैराग्राफ को अच्छे से लर्न करना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ कि ये आपको समझ में आया होगा, इसे आप में लर्न करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसकी एक्सरसाइज पे चर्चा करूँगी। Okay, thank you.